तो चलो अब बात करते हैं सेकेंड एग्जाम्पल, cockroach. बहुत कॉमन है, देखो अर्थवर्म को शायद आप देखा हो, मगर cockroach को हर कोई देखे, और cockroach हमने बहुत देखे हैं। तो cockroach की morphology उतना डिटेल, मतलब उतना डिफिकल्ट नहीं होगा आपको याद रखने में, है ना। साइंटिफिक नेम याद रखना, Periplaneta americana, largest species of common cockroach को ही पेरीप्लानेटा अमेरिकाना कहा जाता है, ठीक है। तो ये हाउस होल्ड पेस्ट है, हर दिन रात अब किचन में जाओगे तो रात में कभी-कभी तो मिलेगा ही। ये ऑमनीवोरस है, कुछ भी खा लेता है, ठीक है। और ये cockroach जो है वो सिलोमेट होता है, मतलब इसके body के अंदर सिलोम है, जिसको हम सीजोसिलोम भी बोलते हैं, ठीक है। और कौन सी क्लास के अंदर, कौन सी फाइलम ये? आर्थ्रोपोडा है, obviously Arthropoda, Arthropoda phylum invertebrate के अंदर आर्थ्रोपोडा फाइलम में आता है ये, ठीक है। अब देखो एग्जाम्पल देख ले, पिक्चर देख लेते हैं इसमें, तो क्या नजर आता है आपको? इसका जो body है, ये body टोटली कवरिंग से बना है। वो कवरिंग किस चीज से बना है? काइटिन से बना है। ये कवरिंग पूरा body कवरिंग जो है काइटिन से बना हुआ है। कोई भी इंसेक्ट का body के बाहर का जो एक्सोस्केलेटन होता है वो काइटिन से बना हुआ होता है, ठीक है। और ये काइटिन बेसिकली कौन सी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर रहता है? N acetyl glucosamine, N acetyl glucosamine मौजूद होता है, ये चीज याद रखना। और ये एक्सोस्केलेटन जो काइटिन स्ट्रक्चर फॉर्मेशन में मदद करता है, ठीक है। बहुत ही हार्ड स्ट्रक्चर होता है काइटिन का, ओके। अब ये जो सेगमेंट है, जो cockroach है, इसके body को हम सेगमेंट कर सकते हैं तीन हिस्से में। कौन कौन से हिस्से होगा? head, ये एक हिस्सा हो गया head, ये हो गया thorax, और ये, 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 ये हो गया thorax, ये रीजन हो गया thorax, और ये हो गया एब्डोमेन। head, thorax, एब्डोमेन, तीन हिस्सा होता है, ओके। head के अंदर क्या होता है आपका? देखो आईज है, एक पेयर, एक पेयर एंटेना है, आई एंटेना एक एक पेयर होता है, और प्रोनोटम होता है, अलग स्ट्रक्चर ऊपर का जो कवरिंग स्ट्रक्चर है वो। और यहाँ पर और एक चीज भी होता है माउथ के हिस्से में अगर आप देखें तो यहाँ पर head, ठीक है, ये होता है head के हिस्सा। और उसके बाद अगर देखें thorax, thorax के हिस्से के साथ पैर जो है कनेक्टेड रहता है, ठीक है, पैर कनेक्टेड रहता है। और कितना pair? Three pairs of leg, three pairs of leg यहां पर मौजूद है। तो जनरली आर्थ्रोपोडा में थ्री पेयर्स ऑफ लेग ही होता है। एक एग्जांपल होता है जहां पर फोर पेयर्स ऑफ लेग है, वो एग्जांपल क्या है पता करो।
Spiders four pairs of leg, आठ लेग होता है, आठ पेयर्स होता है। यहाँ पर three pairs, six legs, right, छह लेग्स होता है। अब ये जो बॉडी जो है पूरा हार्ड एंड प्लेट से बना हुआ है, हम्म, जिसको हम स्क्लेराइट्स कहते हैं, स्क्लेराइट्स, स्क्लेराइट से बना हुआ है। स्क्लेरा वर्ड की मतलब होता है हार्ड, स्क्लेराइट्स मतलब जो hard, hard and disc like structure से बना हुआ है वो स्क्लेराइट्स बोलते हैं। तो देखो ये जो स्क्लेराइट है, ये स्क्लेराइट के बीच में एक फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन मौजूद होता है, ओके, जिसको हम आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन बोलते हैं, जो आर्थ्रोपॉड की बॉडी में ही पाया जाता है, arthrodial membrane, arthrodial membrane, okay, arthrodial membrane. तो आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन जो होता है बॉडी के अलग-अलग हिस्से को ज्वाइन करके रखता है, ओके, अलग-अलग हिस्से को ज्वाइन करके रखता है, बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है ये। तो ये बेसिकली, अब देखो ये thorax ही एक ऐसे जगह है जहां पर thorax की ये बॉडी हो गया, बॉडी में ये एंटीरियर पोस्टीरियर साइड हो गया, एंटीरियर में माउथ है, पोस्टीरियर में यहाँ पर एनस है, डॉर्सल वेंट्रल साइड हो गया। अब देखो यहाँ पर जो वेंट्रल साइड है, thorax की वेंट्रल साइड में थ्री पेयर्स ऑफ लेग होता है, और डॉर्सल साइड में thorax की क्या होता है, विंग, ठीक है, अ पेयर ऑफ विंग। अब देखो विंग में भी दोनों डिवीजन है, हिंड विंग और tegmina, hind wing and tegmina. Tegmina बाहर की स्ट्रक्चर, अंदर की तरफ जो फ्लैप होता है जिसको हम हिंड विंग भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो तीनों पेयर ऑफ लेग है, इसका पोजीशन के ऊपर इसका नोमेनक्लेचर डिपेंड करता है। जो पहला लेग है, जो मतलब बॉडी की हेड की क्लोजर है, सबसे नजदीक होता है, उसको हम प्रोथोरासिक लेग बोलते हैं। दूसरा जो लेग है उसको हम मेसोथोरासिक लेग बोलते हैं, और आखिरी जो लेग है सबसे डिस्टेंट, उसको हम मेटाथोरासिक लेग बोलते हैं, ठीक है। चलो, तो ये गया ओवरऑल स्ट्रक्चर। अब इसमें जो हेड होता है इसका स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली यहाँ पर cockroach स्टडी जब करते हैं, वहां पर कॉकरोचेस की, अ, माउथ पार्ट स्टडी करते हैं हम, वो जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो देखो यहाँ पर cockroach की माउथ पार्ट्स हम देखेंगे, और माउथ पार्ट्स क्या क्या है ये देखो, मैंडिबल, लैब्रम, ये मैंडिबल दो, एक पेयर ऑफ मैंडिबल है, एक लैब्रम है, one pair of mandible, hypopharynx एक ही है, दो मैक्सिला है, एक लेबियम है, ठीक है। तो one pair of mandible, one pair of maxilla, one labrum, one hypopharynx, one labium, ठीक है। ये टोटल स्ट्रक्चर होता है माउथ पार्ट्स। बस यही कुछ एग्जाम्पल, कुछ नाम यहाँ पर, अ, क्वेश्चन किया जा सकता है कि कौन सी पेयर में मौजूद होता है, कौन सी एक मौजूद होता है। I think you can answer. अभी देख लेते हैं अलग-अलग सिस्टम, ठीक है। जैसे कि digestive system देखते हैं। ये देखो digestive system का पिक्चर। तो digestive system माउथ से ओपन होता है, एनस में खत्म होता है। सिंपल सा एलिमेंट्री कनल है यहाँ पर। तो माउथ से ओपन होता है, फिर फैरिंग स्टार्ट हो जाता है, सैलिवरी ग्लैंड से जहाँ से एंजाइम्स, अ, सिक्रेट होगा और फूड डाइजेशन में मदद करेगा, ठीक है। और एक सैलिवरी ग्लैंड के साथ कनेक्टेड सैलिवरी रिजर्वर है, जहां पर ग्लैंड से निकलता हुआ सैलिवा यहाँ पर रिजर्वर में स्टोर होता है और धीरे-धीरे खर्च होता है। तो फेरिंग्स के बाद आता है इसोफेगस, इसोफेगस के बाद आता है क्रॉप। देखो यहाँ पर ये जो इसोफेगस है ये ओपन होता है एक सैक, एक सैक लाइक स्ट्रक्चर में, जिसको हम क्रॉप बोलते हैं। क्रॉप एक ऐसा स्ट्रक्चर है, यूनिक है ये cockroach में, ठीक है। क्रॉप स्ट्रक्चर यूनिक होता है। और क्रॉप स्ट्रक्चर का फंक्शन क्या होता है, यहाँ पर it's a food storing place, यहाँ पर फूड स्टोर होता है, ठीक है, स्टोरिंग ऑफ फूड। अब क्रॉप के बाद आता है गिजर्ड। गिजर्ड क्या करता है, फूड को ग्रा-, ग्राइंड करता है। तो अगेन गिजर्ड स्ट्रक्चर यहाँ पर मौजू-, मौजूद है, फूड को ग्राइंड करता है और छोटे-छोटे पार्टिकल्स में तोड़ देता है, क्योंकि इसमें अगेन ये cockroach में भी दांत तो नहीं होता, टीथ नहीं होता है, तो ये जो फूड को ग्राइंड करने का काम है गिजर्ड करता है, ठीक है। गिजर्ड फूड, फूड को ग्राइंड करेगा, हो गया। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद अलग स्ट्रक्चर्स इससे स्टार्ट हो जाएगा। देखो गिजर्ड के एग्जैक्ट बाद हो रहा है हेपाटिक सिका, ओके। और फिर धीरे धीरे ये कैनल जो है ऐसा रोटेट हो रहा है, थिन लाइन, थिन कैनल हो रहा है, सैक जैसा स्ट्रक्चर खत्म हो गया और यहाँ पर हो गया थिन लाइन, और यहाँ पर मेसेंट्रॉन और गट जो बोलते हैं वो जो स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर गट को हम डिवाइड करते हैं फोर गट, मिड गट, दोनों में। फोर गट मतलब शुरुआत की स्ट्रक्चर, मिड गट मतलब मिडिल की स्ट्रक्चर, ठीक है। और यहाँ पे एक रिंग होता है 6 से 8 ट्यूब्यूल की तरह स्ट्रक्चर, जिसको हम हेपाटिक सिका या फिर गैस्ट्रिक सिका बोलते हैं, ठीक है। देखो हेपाटिक सिका जैसे कि टर्म हेपाटिक मतलब लीवर जैसा, मगर यहाँ पर लीवर तो नहीं है, मगर लीवर जैसा फंक्शन प्ले करता है, इसलिए हेपाटिक सिका बोलते हैं, और गैस्ट्रिक सिका भी बोलते हैं इसको। तो हेपाटिक सिका, हेपाटिक सिका बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, ये एंजाइम रिलीज करता है, डाइजेस्टिव एंजाइम, और एंजाइम से खाना जो है डाइजेस्ट होगा। फिर उसके बाद होता है 100 से 150 tubule at the junction of mid gut, यहां पर आ गया बहुत सारा ट्यूब्यूल। देखो यहां पर हेपाटिक सिका था बहुत ही कम, छह से आठ, छह से आठ ट्यूब्यूल था। और बाद में एक जंक्शन आता है जब मिड गट और हिंड गट के जंक्शन में आता है, तो फोरगट और मिड गट के जंक्शन में हेपाटिक सिका हो गया, मिड गट और हिंड गट के जंक्शन में हो गया 100 से 150, 100 से 150 ट्यूब्यूल। ओके, इसको हम बोलते हैं मैल्पीजियन ट्यूब्यूल। मैल्पीजियन ट्यूब्यूल का क्या रोल होता है? ये फंक्शन करता है एज ए एक्सक्रेटरी ऑर्गन, ठीक है, एक्सक्रेटरी ऑर्गन। बस ये चीज याद रखना। तो यहां पर एक ही चीज याद रखना है आपको, फोरगट और मिडगट, और यहां पर मिडगट और हिंडगट। फोरगट और मिडगट के बीच, बीच 6 से 8 ट्यूब्यूल, जिसको हम बोलते हैं हेपाटिक सिका। क्या रोल है? बेसिकली हेपाटिक सिका का डाइजेस्टिव एंजाइम को रिलीज करना। और मिडगट और हिंडगट के जो बीच है वहां पर 100 टू 100 से 150 ट्यूब्यूल है, जिसको मैल्पीजियन ट्यूब्यूल बोलते हैं। क्या रोल है इसका? एक्सक्रेटरी ऑर्गन की तरह काम करता है। बस यही digestive system जानना है। अब देखते हैं respiratory system, sorry respiratory system, respiration कैसे होता है cockroach में। देखो cockroach की रेस्पिरेटरी सिस्टम की बा, बात करो तो अगेन इसमें ब्लड का रोल होता है रेस्पिरेशन में, क्योंकि ब्लड ऑक्सीजन कैरी करता है, राइट। तो cockroach में जो ब्लड है वो कलरलेस ब्लड है, कलरलेस ब्लड मौजूद होता है, बट ये ऑक्सीजन को कैरी कर सकता है, ठीक है। कोई भी ये ऑक्सीजन को कैरी नहीं कर सकता, ये ऑक्सीजन को कैरी नहीं कर सकता क्योंकि इसके अंदर कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं है। रेस्पिरेटरी पिगमेंट यानी हीमोग्लोबिन नहीं है, तो कैसे रेस्पिरेशन कैसे करता है? इसके लिए यहां पर एक ट्रैकियल सिस्टम मौजूद है, ट्रैकियल सिस्टम मौजूद होता है। ट्रैकियल सिस्टम को यूज करके डायरेक्टली जो एयर है वो टिश्यू से एयर को लिए, लेकर आता है और सर्कुलेट करता है, ठीक है। एक ट्रैकियल सिस्टम, ट्रैकियल सिस्टम जो फुली फॉर्म लंग तो फॉर्म नहीं किया है, मगर ट्रैकियल सिस्टम मौजूद है, ओके। लंग नहीं है मगर ट्यूब रहता है जिसको हम ट्रैकिया बोलते हैं। ट्रैकिया को यूज करके रेस्पिरेशन करता है। तो एयर जो है वो ट्रैकियल सिस्टम के अंदर इंसर्ट होता है, ठीक है, और बाहर की ऐसे बॉडी के बाहर ऐसे ओपनिंग रहता है जिसको हम बोलते हैं स्पाइरेकल्स।
स्पाइरकल्स, स्पाइरकल्स ओपनिंग के जरिए बाहर की तरफ ये ट्रैकिया ओपन होता है। तो बेसिकली ट्रैकिया इंटरनली जो भी ट्रैकिया ब्रांच करते करते ट्रैकियोल्स बनता है और ट्रैकियोल्स टिश्यू तक पहुंच जाता है। टिश्यू के जो भी ऑक्सीजन है टिश्यू तक वो पहुंचाता है और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो लेकर आता है और स्पाइरेकल्स के जरिए बाहर भेज देता है। ऐसे ही रेस्पिरेशन चलता है, ठीक है। अब देखते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। एक्सक्रीटरी सिस्टम बात ऑलरेडी हम कर चुके हैं। मैल्पीजियन ट्यूब्यूल, रिमेंबर यहां पर मैल्पीजियन, मैल्पीजियन ट्यूब्यूल, ठीक है, ये मौजूद होता है। मैल्पीजियन ट्यूब्यूल एक्सक्रीटरी सिस्टम का एक पार्ट है और इंसेक्ट में ये मैल्पीजियन ट्यूब्यूल मौजूद होता है। ओके, ये क्या करता है, जो भी वेस्ट है, जो भी वेस्ट है उसको बॉडी से बाहर कर देता है। क्या फॉर्म करके? पोटेशियम यूरेट फॉर्म करके। Potassium, potassium urate, potassium urate form करके बॉडी से बाहर निकाल देता है। तो देखो ये मैल्पीजियन ट्यूब्यूल कैसे एक्सक्रीट करता है। हमारे बॉडी के अंदर तो किडनी है, नेफ्रॉन है। नेफ्रॉन कैसे एक्सक्रीट करता है? यूरिया फॉर्म करके बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करता है। एमोनिया जो फॉर्म होता है वो ज़्यादा टॉक्सिक है, उसको यूरिया में तब्दील करता है कौन? लीवर। और यूरिया को बॉडी से बाहर निकलता है, अ, किडनी। मगर यहाँ पर मैल्पीजियन ट्यूब्यूल जो होता है वो पोटेशियम यूरेट फॉर्म करता है, ठीक है। और पोटेशियम यूरेट जो होता है उसको रिलीज कर दिया जाता है हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ में। और हीमोलिम्फ को जो मैल्पीजियन सेल्स हैं, देखो यहां पर, सो बॉडी के अंदर एक्सक्रीट जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट है उसको पोटेशियम यूरेट में कन्वर्ट किया जाता है। उसको कहां पर रिलीज किया जाता है? हीमोलिम्फ, जो बेसिकली ब्लड और लिम्फेटिक एक साथ कंबाइन किया हुआ एक सर्कुलेटरी सिस्टम है उसमें। अब वो हीमोलिम्फ में से मैल्पीजियन ट्यूब्यूल जो होता है वो ये यूरेट को ले लेता है और बाहर की तरफ कहां पर एक्सक्रीट करता है? बाहर नहीं है, basically what it will do, ये क्या करेगा, <clears throat> मैल्पीजियन ट्यूब्यूल इसको करेक्ट, अ, कलेक्ट करेगा और बेसिकली मैल्पीजियन ट्यूब्यूल क्या करेगा, बेसिकली ये थ्रू, अ, रेक्टम थ्रू एनस बाहर निकाल देगा। ऐसे ही प्रोसेस होगा। ओके, तो ये मैल्पीजियन ट्यूब्यूल में क्या काम होता है एग्जैक्टली? ये ट्यूब्यूल के जो सेल्स है, पोटेशियम यूरेट जो होता है वो पानी के साथ रिएक्ट करेगा और क्या फॉर्म करेगा, यूरिक एसिड। पोटेशियम यूरेट को यूरिक एसिड बनाएगा पानी के साथ कंटेक्ट करके, कौन? मैल्पीजियन ट्यूब्यूल की सेल्स, ठीक है। और ये जो यूरिक एसिड है, ये यूरिक एसिड को ये वेस्ट बनाकर बाहर, बॉडी से बाहर निकाल देगा, थ्रू एनस ही बाहर निकाल देगा।
तो यहां पर हम देख पा रहे हैं कि cockroach जो है यूरिक एसिड को बाहर निकाल रहा है, इसलिए हम इसको यूरिकोटेलिक बोलते हैं। Uricotelic, uricotelic excretion, uricotelic excretion. Okay, got it. Malpighian tubule uric acid में कन्वर्ट करता है पोटेशियम यूरेट को, ठीक है, जो कि हीमोलिम्फ में सर्कुलेट होता है throughout the body. Okay, अभी बात करते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम, सर्कुलेशन। क्या सर्कुलेशन है? cockroach की सर्कुलेशन ओपन होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, मतलब हार्ट जो है यहां पर body, वो ब्लड को पंप करता है, और वो बेसिकली वो ब्लड जो है वो ब्लड जाके body cavity, open body cavity, body cavity में ओपन हो जाता है। देखो ये, ये हार्ट चेंबर बोला जाता है, ये बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे चेंबर्स, और ये हो गया बॉडी कैविटी में ओपन हो जाता है ब्लड जाके, ठीक है। तो ऑर्गन्स जो है वो भी बॉडी कैविटी में फ्लोट कर रहा है, ब्लड भी बॉडी कैविटी में फ्लोट कर रहा है, मगर ब्लड का कलर लाल नहीं है क्योंकि इसमें कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट मौजूद नहीं है। ओके, तो जो भी ऑर्गन्स यहां पर फ्लोट हो रहा है वो ऑर्गन ब्लड से डायरेक्टली डिफ्यूज करके न्यूट्रिएंट्स जो है ले लेगा, है ना, कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहेगा। और ये जो हार्ट की बात हम कर रहे हैं ये एक ही हार्ट है, देखो ऊपर से लेकर नीचे तक। यहां पर हार्ट की बात करो तो basically narrow very thin tube, और ऐसा मल्टीपल छोटा छोटा ऐसे ट्यूब को हम हार्ट चेंबर बोल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और हमने बात की है कि इसका जो ब्लड है वो कलरलेस है, कलरलेस, कलरलेस, और ब्लड को हम बोलते हैं यहां पर हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ कहते हैं, ठीक है, हीमोलिम्फ, सिर्फ प्लाज्मा, ठीक है। तो यहां पर एक बात बताओ, तो अगर हीमोलिम्फ यहां पर मौजूद है और यहां पर हीमोग्लोबिन नहीं है, यहां पर हीमोग्लोबिन नहीं है, कोई भी ऐसा पिगमेंट नहीं है जो यहां पर कैरी करे, मगर यहां पर आर्थ्रोपॉड में कुछ कुछ एग्जाम्पल हम देखेंगे जहां पर हीमोग्लोबिन तो नहीं रहता है मगर हीमोसायनिन रहता है, हीमोसायनिन जो ऑक्सीजन को कैरी करता है। यहां पर कुछ नहीं है तो यहां पर सिर्फ हीमोलिम्फ ही है जिसको हम जो है एक ही ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। अब nervus system की बात करें, nervus system की बात करते हैं, ठीक है।
The nervus system जो cockroach की है वो through out the body spread किया हुआ है, और ये कहां पर लोकेटेड है? वेंट्रली लोकेटेड है, वेंट्रल साइड पे लोकेटेड होता है। ओके, तो ये भी क्या, क्या चीज है? Ganglia, ganglia, remember ganglia. Ganglia मतलब क्या? एक ग्रुप ऑफ नर्व सेल, कुछ नर्व सेल्स एक साथ मिलकर गैंग्लिया बनाए और गैंग्लिया वेंट्रल साइड में मौजूद होता है। ओके, तो टोटल 9 पेयर्स ऑफ ऐसे गैंग्लिया मौजूद होता है वेंट्रल साइड में। ठीक है, 3 होता है थोरासिक रीजन पर, 6 होता है एब्डोमिनल रीजन पर। ठीक है, तो अभी ये बात करते हैं तो देखो head जो है यहाँ पर, head के साथ यहाँ पर head एरिया होता है, ये nervus system को होल्ड करके रख रहा है। तो head nervus system का कुछ पार्ट होल्ड करता है, बाकी जो है साइड, बॉडी के साइड में होता है, वेंट्रल साइड में होता है। ओके, तो क्या होगा अभी, इसी कारण इफ हम, आप देखोगे कभी कभी जब अगर cockroach को मारने, मारोगे और head को बाद भी कर दोगे, फिर भी cockroach बच सकता है। इवन एक हफ्ते तक cockroach बच सकता है, क्योंकि बाकी के बॉडी के जो हिस्सा है वहां पर बॉडी के फंक्शंस प्ले होता रहता है। ठीक है, कुछ दिनों तक वो सर्वाइव कर सकता है because of the nervous system still alive. बाकी के स्ट्रक्चर्स तो हैं ही, सिर्फ और सिर्फ ये head एरिया को अगर बात दिया जाए, हम सेपरेट कर दे तो। ओके, और एक बात बताओ, यहाँ पर आई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो अर्थवॉर्म में तो आई होता नहीं, आंख होता नहीं, यहां पर आंख होता है, और आंख सिंपल आंख नहीं है, इसको हम कहते हैं ommatidia, ommatidia, okay, ommatidia, complex structure, ommatidia, singular में ओमाटिडियम, जिसको हम कंपाउंड आई बोलते हैं, कंपाउंड आई। हमारे हैं सिंपल आई और उनके हैं कंपाउंड आई। ठीक है, ये एक डिफरेंस है। ओमाटिडिया, ओके, तो ओमाटिडिया बेसिकली इसमें क्या है ना, ऐसे छोटे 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 करके बहुत सारे इंडिविजुअल सिंपल आई एक साथ होता है, जिसको हम कंपाउंड आई बोलते हैं। तो मतलब एक ही चीज की जो इमेज है, पिक्चर है, मल्टीपल, एक से ज्यादा इमेज जो है ब्रेन में पहुंचा दिया जाता है। इसको मोजाइक विजन बोलते हैं, मोजाइक, मोजाइक विजन, जैसे मोजाइक फ्लोर की तरह दिखने में होता है मोजाइक विजन। ठीक है, तो यहाँ पर मोज़ाइक विजन मतलब इसका सेंसिटिविटी नॉर्मल सिंपल विजन से बहुत ज्यादा होता है, मगर रेजोल्यूशन पावर बहुत कम होता है। रेजोल्यूशन मतलब दोनों डॉट के बीच की डिफरेंस को सेपरेट कर पाना, जितना छोटे डॉट छोटे डिफरेंस को सेपरेट कर पाए उतना बेटर रेजोल्यूशन। तो सिंपल जो आई है उसमें रेजोल्यूशन बेहतर है, यहाँ पर रेजोल्यूशन जो है वो अच्छा नहीं है, मगर इसका सेंसिटिविटी बहुत अच्छा होता है, और ये चाहिए सेंसिटिविटी, रेजोल्यूशन अच्छा नहीं है, ठीक है। अभी बात करते हैं और एक स्ट्रक्चर की जो हेड एरिया में ही होता है, एंटेना। दोनों आई के बीच में से यहां से स्ट्रक्चर निकलता है। ये एंटेना जो है बेसिकली एनवायरमेंटल जो कंडीशन है, ये एक सेंसरी ऑर्गन है जो सेंस करने में मदद करता है कि बा-, बाहर के और क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है, ये देखने में मदद करता है, ठीक है। एंटेना इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर। ओके, अभी बात करते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। देखो ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऊपर, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम नीचे। रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो इसमें कुछ डिफरेंस है compare to that of earthworm. Earthworm में एक ही बॉडी के अंदर हम मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखें। यहां पर cockroaches डायोशियस होते हैं। डायोशियस का मतलब डायोशियस, ओके, डायोशियस, डायोशियस का क्या मतलब होता है? मेल और फीमेल सेपरेट होता है, माने मतलब मेल cockroach अलग, फीमेल cockroach अलग। हम भी डायोशियस है, मेल इंसान अलग, फीमेल इंसान अलग, राइट। तो मेल्स में देखो ये मेल है, मेल्स का जो स्ट्रक्चर है कुछ एक्सटर्नल स्ट्रक्चर बाहर की तरफ होता है, फीमेल्स में कोई एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ऐसा नहीं है। तो मेल्स में एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है जो फीमेल्स में नहीं है, ओके। और ये जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया होता है मेल्स का, इसको हम क्या कहते हैं? फैलोमियर या फिर गोनापोफाइसिस। इसको हम बोलते हैं गोनापोफाइसिस और फैलोमियर। याद रखना, फैलोमियर या फिर गोनापोफाइसिस भी बोलते हैं हम इसको, ठीक है। कौन कौन सी स्ट्रक्चर्स है देखो, left phallomere, right phallomere, ventral phallomere, अलग अलग स्ट्रक्चर्स है, ठीक है। Titillator, caudal style, anal cercus, ये सारे के सारे स्ट्रक्चर्स जो है ये, ये रिप्रोडक्शन के ही पार्ट है, ये पार्ट है। अब कैसे ये स्पर्म की टोटल मूवमेंट होता है देखो, टेस्टिस, टेस्टिस में स्पर्म तैयार होता है, ये वास डिफरेंस के थ्रू दिया आता है, वास डिफरेंस के थ्रू ये आ जाता है। कहां पर आएगा ये? इजैकुलेटरी डक्ट में आ जाएगा, इजैकुलेटरी डक्ट में आएगा येलो कलर का। अब इजैकुलेटरी, इजैकुलेटरी डक्ट से मेल गोनोपोर्स में आ जाएगा, ये जो अलग जो गोनोपोर है यहां पर आ जाएगा, थ्रू दिस गोनोपोर बाहर निकलेगा, ओके। अब जो स्पर्म है ये सेमिनल वेसिकल, ये पे देखो सेमिनल वेसिकल में स्टोर होता है, स्टोर होकर रह जाता है, ठीक है।
फॉर्म ऑफ बंडल यहां पर स्टोर होता है। अब ये मेल हो गया, फीमेल में देखो ओवरी की बात कर लेते, ओवरी देखो यहां पर, ओवरी किस चीज से बना हुआ है? यहां पर आठ ओवरियन ट्यूब्यूल होता है, एट ओवरियन ट्यूब्यूल से ये ओवरी बना हुआ है। ओके, और ये ओवरियन ट्यूब्यूल को हम ओवरियोल्स भी बोलते हैं, ओवरियोल्स इससे बना हुआ है। ओके, तो अभी यहां पर ना सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म स्टोर होता है। डाइमॉर्फिज्म का मतलब यह होता है, देखो यहां पर मेल्स जो पुरुष cockroach होते हैं तो वहां पर एनल स्टाइल होता है, एनल स्टाइल यहां पर एक एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर है, ठीक है, बाहर की तरफ प्रोट्रूडिंग एनल स्टाइल जो फीमेल में एब्सेंट होता है, इसको हम सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म बोलते हैं। डाइमॉर्फिज्म, डाई मतलब दोनों अलग, मॉर्फिज्म मतलब स्ट्रक्चर, मॉर्फोलॉजिकल। तो मतलब ये जो रिप्रोडक्टिव anatomy है वो मेल और फीमेल में अलग-अलग होता है। एनल स्टाइल मेल में मौजूद है, फीमेल में मौजूद नहीं है। ओके, अब क्या होता है, एग जब भी फर्टिलाइज हो जाएगा, फर्टिलाइज हो जाने के साथ साथ फर्टिलाइज हो जा, हो जा, हो जाने वाला egg after fertilize, fertilization is over, वो कहां पर चला आता है? यहां पर ऊथिका में चला आता है। यहां से आता हुआ यहां पर ऊथिका एक जगह होता है, और ये जो बेसिकली ऊथिका में चला आता है। स्पर्माथिका बोलते हैं कि ऊथिका यहां पर, अ, इन फीमेल ऊथिका बोला जाता है। ऊ means egg, theca means cover. Okay, तो यहां पर देखो कलेक्टरल ग्लैंड, ये जो कलेक्टरल ग्लैंड ये कवर करके रखा है किसको? ऊथिका को। ये ऊथिका वहां पे चला आता है। ओके, ऐसी ही बात है। अभी और एक चीज जानना है आपको, वो होता है कि जो डेवलपमेंट पैटर्न है उसको हम बोलते हैं पायरोमेटाबोलस। पायरोमेटाबोलस ये टर्मिनोलॉजी किस चीज को कहा जाता है? पैरामेटाबोलस डेवलपमेंट। ओके, इसका मतलब ये होता है जे इस cockroach में मेटामॉर्फोसिस होता है, ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस। ओके, तो मतलब जो एग से लेकर फर्टिलाइज्ड एग से लेकर एडल्ट तक का जो जर्नी है, इस जर्नी में step by step gradual metamorphosis होगा, जब जिसमें निम्फ बोलकर एक स्टेज आता है, जो इमेच्योर इंसेक्ट का एक स्टेज होता है जिसको हम निम्फ स्टेज बोलते हैं, निम्फल स्टेज, वो निम्फ स्टेज भी आता है। ओके, और बेसिकली कैसे निम्फ स्टेज होता है, जो लार्वा डेवलप होता है वो लार्वा शेड करता है, मोल्टिंग करता है। मोल्टिंग मतलब शरीर का जो बाहर की जो हिस्सा है एक्सोस्केलेटन को बाहर मूव छोड़ देता है, मोल्टिंग। ये मोल्टिंग कितने बार होता है? यहां पर 10 से 12 13 बार ऐसे मोल्टिंग होना चाहिए एडल्ट तक पहुंचने में, और ये निम्फ स्टेज कॉमन होगा। ओके, और एग्जैक्टली आखिरी जो निम्फ स्टेज है उससे पहले विंग मौजूद नहीं होता है। विंग का जो डेवलपमेंट होता है वो एग्जैक्टली एडल्ट होने से पहले होता है, आखिरी स्टेज में विंग का डेवलपमेंट होता है, याद रखना। और यहां पर जो मोल्टिंग होता है, मोल्टिंग होने के टाइम पे मोल्टिंग हार्मोन्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, मोल्टिंग हार्मोन्स। और ये मोल्टिंग हार्मोन सिर्फ देखो cockroach में ही नहीं, इंसेक्ट्स में मोल्टिंग बहुत कॉमन है, ठीक है। और आखिरी चीज सेंसरी सिस्टम की बात करें, सेंसरी सिस्टम के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं कि यहाँ पर जो सेंसरी सिस्टम है वो एंटेना ही है और स्किन है। स्किन से बाहर की तरफ ये वर्ल्ड को सेंस करता है, क्योंकि nervus system जो है वो, वो स्किन की वाल की तरफ है, दीवार की तरफ ऐसे मौजूद होता है, और एंटेना के थ्रू वो सेंस कर सकता है। तो एंटेना एंड स्किन दोनों सेंसरी सिस्टम की तरह काम करता है। That's all regarding cockroach.
If you like this video, please hit the like button, share this video with your friends and subscribe to this channel to get more videos like that in future. Video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि सब मिलके प्रिपरेशन कर पाए, और all the best for the upcoming exam. Thank you, bye.